हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा nippon india large cap fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो nippon india large cap fund direct growth है, इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड में कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें nippon india large cap fund direct growth के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। यदि आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो क्या हम लोग इस म्यूचुअल फंड के साथ बने रहेंगे या फिर इससे एग्जिट कर जाएंगे, ये भी जानकारी कंप्लीट इसी वीडियो के अंदर आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले इसकी रिटर्न के ऊपर बात कर लेते हैं। तो इसने जो पिछले एक साल में रिटर्न दिया है वो दिया है सैंतालीस पॉइंट दो पाँच परसेंट का रिटर्न है। तीन साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो तीन साल में छब्बीस पॉइंट तीन सात परसेंट का रिटर्न है। पांच साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो पांच साल में अठारह पॉइंट पाँच तीन परसेंट का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की बात करते हैं तो एनुअल रिटर्न है सत्रह पॉइंट दो एक परसेंट का। अगर आपने अभी तक अपना अपस्टॉक में demate account ओपन नहीं किया और ओपन करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने अपना रेफरल लिंक दिया है। अगर आप मेरे रेफरल लिंक से ज्वाइन करेंगे तो आपको पाँच सौ से लेकर के एक हज़ार रुपये तक का कैश बोनस देखने को मिलेगा। अब हम लोग एनएवी की बात कर लेते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है सतासी रुपये सतासी पैसा। रेटिंग की बात करते हैं तो ये five star rating mutual fund है। इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट एक सौ रुपया लगा सकते हैं और इसका जो फंड साइज है वो है बाईस हजार सात सौ छियासठ करोड़ का। अब हम लोग बात कर लेते हैं इसके रिटर्न कैलकुलेटर के ऊपर में। इससे पहले अगर आपको थोड़ी सी जानकारी दे देता हूँ, अगर आपने अभी तक अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट नहीं किया और करना चाहते हैं लेकिन आपको समझ में नहीं आ रहा हो कि किस तरीके से हम अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं, तो फिर अभी आपको स्क्रीन पे मेरा व्हाट्सअप नंबर शो हो रहा होगा, तो इस व्हाट्सअप नंबर पे आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं सारे सवाल का जवाब जो है व्हाट्सएप पे दे सकता हूं अगर हमसे क्वेश्चन पूछे। फिर भी इस वीडियो में भी मैंने अपना व्हाट्सअप नंबर डाला था तो काफ़ी ऐसे पर्सन थे जिनको कुछ समझ में नहीं आ रहा था, तो मैंने उनको काफ़ी हेल्प किया और वो अभी अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर चुके हैं। अगर आप भी करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कीजिए। अब हम लोग बात करते हैं इसकी मंथली एसआईपी के ऊपर में। अगर इस म्यूचुअल फंड के अंदर आप पाँच हज़ार रुपये पर मंथ जमा किए होते हैं तो एक साल में आपका पैसा जमा होता है साठ हज़ार रुपया, आपको मिलता है इकहत्तर हज़ार नौ सौ चौदह रुपया। तीन साल की बात करते हैं तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता है एक लाख अस्सी हजार रुपया, आपको मिलता है दो लाख उनसठ हजार नौ सौ इकसठ रुपया। अब बात करते हैं पाँच साल के ऊपर में, तो पाँच साल में आपका पैसा जमा होता है तीन लाख रुपया, आपको मिलता है पाँच लाख उनचास हजार नौ सौ दस रुपया। अब अगर बात करते हैं इस म्यूचुअल फंड के अंदर आप एक बार में एक लाख रुपया का लमसम किए होते तो एक साल में आपका एक लाख रुपया जो होता वो होता एक लाख सैंतालीस हजार दो सौ पचास रुपया। तीन साल में आपका एक लाख रुपया होता दो लाख एक हजार आठ सौ पाँच रुपया और पाँच साल में आपका एक लाख रुपया होता दो लाख तैंतीस हजार नौ सौ साठ रुपया। ये तो अभी हम लोगों ने देखा सबसे पहले इसका रिटर्न।
अब हम लोग बात करते हैं इसके बारे में कुछ और, जैसे कि होल्डिंग की बात करते हैं तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल 57 स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप 10 के ऊपर बात करते हैं तो टॉप 10 में पहला नाम आता है H D F C bank limited financial क्षेत्र में, ICICI bank limited financial, Reliance industrial limited energy, State Bank of India financial, ITC limited consumer staples, Larsen and Toubro limited construction, Axis bank limited financial, NTPC limited energy, Tata power company limited energy, Bajaj finance limited financial क्षेत्र में है। इसकी होल्डिंग एनालिसिस को हम लोग समझते हैं। होल्डिंग एनालिसिस को समझे तो इक्विटी पे है अंठानवे पॉइंट सात परसेंट और कैश पे है वन पॉइंट तीन परसेंट। अब इस इक्विटी को यदि सेक्टर वाइज देखते हैं तो फाइनेंशियल पे है तैंतीस पॉइंट सात, एनर्जी पे चौदह पॉइंट एक, अदर्स पे नौ पॉइंट नौ, सर्विस पे नौ पॉइंट सात, कंज्यूमर स्टेप्स पे नौ पॉइंट छः, ऑटोमोबाइल पे छः पॉइंट पाँच, टेक्नोलॉजी पे छः पॉइंट एक, कैपिटल गुड्स पे पाँच पॉइंट चार और कंस्ट्रक्शन पे है पाँच पॉइंट एक परसेंट। इसकी एडवांस रेशियो की बात करते हैं तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो चौबीस पॉइंट छः एक और इसका पीबी रेशियो है तीन पॉइंट छः चार। मिनिमम INVESTMENT अमाउंट की बात कर लेते हैं। यदि आप फर्स्ट टाइम INVESTMENT स्टार्ट करना चाहते हैं तो मिनिमम लमसम इसमें एक सौ रुपया का सेट किया गया है और मिनिमम एसआईपी अमाउंट एक सौ रुपया का सेट किया गया है। रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर यदि हम लोग बात करते हैं तो ये म्यूचुअल फंड का जो फंड रिटर्न है एक साल में सैंतालीस पॉइंट तीन है, तीन साल में छब्बीस पॉइंट चार है और पाँच साल में अठारह पॉइंट पाँच है और एनुअल सत्रह पॉइंट दो है। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न रहता है यानी कि इक्विटी लार्ज कैप का जो एवरेज रिटर्न रहता है एक साल में इकचालीस पॉइंट नौ रहता है, तीन साल में अठारह पॉइंट पाँच रहता है, पाँच साल में पंद्रह पॉइंट सात रहता है। तो यहाँ से देख सकते हैं ये mutual fund Nippon India large cap fund ये हमेशा अपना कैटेगरी एवरेज से ज्यादा रिटर्न निकाल करके दे रहा है, चाहे बात करें एक साल का, चाहे बात करें तीन साल का या फिर बात करें पाँच साल का। अगर आप INVESTMENT करने के लिए सोच रहे हैं तो बिल्कुल स्टार्ट कर सकते हैं और अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो इसके साथ आप बने रहें। अब हम लोग बात कर लेते हैं अगर इसके आसपास सिमिलर फंड्स देखें तो इसके आसपास सिमिलर फंड्स हैं Nippon India large cap fund direct growth, ICICI Prudential blue chip fund direct growth, Edelweiss large cap fund direct growth, Bandhan large cap fund direct growth, Canara Robeco blue chip equity fund direct growth. तो इसके आसपास इतने सारे इसके सिमिलर फंड्स हैं। इसकी एक्सपेंस रेशियो की बात कर लेते हैं तो इसका एक्सपेंस रेशियो है जीरो पॉइंट सात दो परसेंट। एग्जिट लोड की बात कर लेते हैं, यदि आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा सात दिनों के अंदर निकालते हैं तो आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। स्टम्प ड्यूटी की बात करते हैं तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. अब हम लोग बात कर लेते हैं इसकी fund house and investment objects को लेकर के। तो Nippon India mutual fund total assist में इंडिया पे छह नंबर पे रैंक करता है। यह म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ है तीस जून उन्नीस सौ पंचानवे को। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है चार लाख चालीस हजार पाँच सौ सात करोड़ का।
अब इसके बारे में थोड़ा सा और देख लेते हैं तो Nippon India large cap fund direct growth ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया है nippon india mutual fund की तरफ से। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ है तीस जून उन्नीस सौ पंचानवे को। अश्विनी कुमार सलेश राजभवन अभी इसका करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है चार लाख चालीस हजार पाँच सौ सात करोड़ का और लेटेस्ट ने भी है सतासी रुपया सतासी पैसा। बात कर लेते हैं Nippon India large cap fund direct growth, ये काफी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट एक सौ रुपये का सेट किया गया और मिनिमम लमसम भी एक सौ रुपये का सेट किया गया है। यदि आप इन्वेस्ट यदि आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा सात दिनों के अंदर निकालते हैं तो आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड यहाँ पे देना होगा। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया Nippon India large cap fund के बारे में। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।